स्वामी जी, लेकिन जब हम बात करते हैं आ रहे हैं भगवाधारी, तो कहीं ना कहीं एक कौम जो अपने आप को हाशिए पर महसूस कर रही है उसमें एक डर पैदा होता है।
नहीं, देखिए, हम किसी के लिए खतरा नहीं हैं, ना किसी और को हमारे लिए खतरा होना चाहिए। यहाँ खतरे की बात नहीं है। स्वधर्म निष्ठा, परधर्म सहिष्णुता, ये हमारी संस्कृति के मूल मंत्र है। हमने तो एकत्व, सहअस्तित्व और सामंजस्य के वननेस, कॉग्जिस्टेंस एंड हार्मनी के गीत गाए, लेकिन हमारी उदारता को कोई कायरता ना समझे, इसलिए मैंने कहा हम पलायनवादी, प्रमादी और कायर, कमजोर, बुजदिल सन्यासी नहीं बना रहे, वीर पराक्रमी सन्यासी बना रहे हैं, जिनको अपने स्वधर्म में और राष्ट्र धर्म में, सनातन धर्म में दृढ़ निष्ठा है और किसी के प्रति बैर नहीं है।
तो ये माना जाए कि अब Baba Ramdev जो कई ध्वजवाहक बन चुके हैं, स्वदेशी, आयुर्वेद, योग, अब वो हिंदू राष्ट्र के ध्वजवाहक बनेंगे।
हम सनातन के ध्वजवाहक हैं। हम योग धर्म, वेद धर्म, ऋषि धर्म, सनातन धर्म के साथ राष्ट्र धर्म के संवाहक, और ये सनातन धर्म दुनिया की आवश्यकता है। अब दुनिया कह रही है कि हमको योग की शरण में आना है, दुनिया कह रही है हमको आयुर्वेद की शरण में आना है, दुनिया कह रही है हमें जो सनातन मूल्य बोध है अब उधर मुड़ना है। तो इसमें मेरा एजेंडा नहीं, ये तो दुनिया का एजेंडा है।
बिल्कुल, तो बाबा का कोई एजेंडा नहीं है। और देखिए, हर की पौड़ी हरिद्वार में इस वक्त हम मौजूद हैं और जिस तरीके से जो दीक्षा महोत्सव हुआ है बेहद ज़रूरी है। जिस तरीके से Baba Ramdev ने News24 से खुलकर कहा और ये कहा कि आज की ज़रूरत है, समय की मांग है कि जिस तरीके से तमाम क्षेत्रों में क्रांति आई है, ऐसे में शिक्षा में क्रांति आना बेहद ज़रूरी है। और ये जो तमाम सन्यासी और ब्रह्मचारी हैं वो ध्वजवाहक के तौर पर ही काम करेंगे। कैमरामैन नितिन के साथ दिव्या अग्रवाल, हर की पौड़ी, हरिद्वार, News24.